भ्रांति है, भारतीय जनता पार्टी भ्रांति फैलाने में देशवासियों के बीच में माहिर रही। अब भारतीय जनता पार्टी के दिमाग में इस प्रॉपर्टी को हड़पने का मन है और यह क्या मायना हमको नहीं मालूम है। भारतीय जनता पार्टी की निगाह ख़ास तौर पे मुस्लिम समुदाय के पास अगर ये दान की हुई प्रॉपर्टी है तो उसके ऊपर गिद्ध की तरह निगाह।
नमस्कार, आप देख रहे हैं First Bihar, मैं हूं आपके साथ शैलेंद्र कुमार। देखिए, हमारे साथ बात करने के लिए कांग्रेस विधायक दल के नेता शकील अहमद खान जी। शकील अहमद खान जी, आज लोकसभा में waqf Board का एक बिल पेश किया जाएगा।
हाँ, तो पेश हो जाए। भारतीय जनता पार्टी चाहती है कि waqf Board में कोई तब्दीली आए, तो उसके चाह लेने से क्या होगा। पहली बात तो यह जो भ्रांति है, भारतीय जनता पार्टी भ्रांति फैलाने में देशवासियों के बीच में माहिर रही है। तो ये जो वक्फ है, वक्फ का मतलब होता है दान देना। हमारे पुरखों ने इस हिंदुस्तान में हर मामले में दान दिया है। बहुत सारे स्कूल, बहुत सारी संस्थाएं, बहुत सारे मठ, बहुत सारे विश्वविद्यालय दान के पैसे से चल चली है, दान दिए हुए ज़मीन पे है। ये महाराजा दरभंगा ने दरभंगा हाउस दिया, बीएचयू दान पे बना, अलीगढ़ विश्वविद्यालय भी दान के पैसों से बना, बहुत सारी जगह पे दान। तो ये दान का ही फॉर्मेशन है। और जो दानी होता है वो उसके ऑब्जेक्टिव्स को लिख देता है कि हम यह प्रॉपर्टी दान कर रहे हैं, इसका ये ऑब्जेक्टिव है। उसमें यह भी लिखा हुआ है कि दान किए हुए प्रॉपर्टी के अंदर बेईमानी नहीं हो सकती है, इसलिए कानून बनाया गया है, उसका कानून है, उसका कोर्ट है। अब भारतीय जनता पार्टी के दिमाग में इस प्रॉपर्टी को हड़पने का मन है और यह क्या मायना हमको नहीं मालूम है, लेकिन यह दान की व्यवस्था है जो हमारे पुरखों ने किया है और उसका इस्तेमाल गरीबों के लिए, जो मिस्कीन हैं, जो पिछड़े हैं, उनके लिए, जिसमें जो अगर इनकम कोई होती है, और बोर्ड इसलिए बनाया गया है। बिहार में जनता दल यू के ही आदमी सत्रह साल से इसके चेयरमैन हैं। बिहार में वक्फ की प्रॉपर्टी पे बिहार सरकार के स्कूल चल रहे हैं, बड़े बड़े बिल्डिंग चल रही है। तो आप सोचिए, तो इसका एक कानून है कि इसको कैसे मैनेज किया, ये मैनेजमेंट कमेटी है।
आप कह रहे हैं कि दान है, लोग तो विपक्ष सत्ता पक्ष के लोग तो कह रहे हैं कि दान करके अपना घर बना रहे हैं waqf Board की जमीन को लेकर।
सत, सत, सत्ता पक्ष में कौन? भारतीय जनता पार्टी ही, जनता दल यू और, और जो कौन कौन पार्टी हमको नहीं मालूम अंडा गठबंधन में, लेकिन उनको ये समझ नहीं है, उनको क्लियर करना पड़ेगा, जनता दल यू को ये बताना पड़ेगा कि यह जो दान की जो ज़मीनें हैं, वक्फ की ज़मीनों पे सरकारी स्कूल भी बन रहे हैं, भवन भी बनना चाहिए, उसमें कोई दिक्कत नहीं है।
क्योंकि ये ज़मीनें हैं, इन ज़मीनों का, इन प्रॉपर्टीज़ का इस्तेमाल सही काम में हो रहा है कि नहीं हो रहा है, यह सवाल है। अब हमारे यहाँ गौशाला है, कटिहार में दो बड़ी बड़ी गौशाला है, एक तो हमारी कॉन्स्टिट्यूंसी में, उसमें हमने फंड भी दिया है, वो भी दान की हुई है, उन्नीस सौ बीस की दान की हुई ज़मीनें हैं। ऐसी दान की हुई ज़मीनें हैं तो उस पर क्या गवर्नमेंट हस्तक्षेप करेगी, बल्कि प्रयास ये करना चाहिए कि उसको बेहतर से बेहतर बनाया जाए। भारतीय जनता पार्टी की निगाह ख़ास तौर पे मुस्लिम समुदाय के पास अगर ये दान की हुई प्रॉपर्टी है तो उसके ऊपर गिद्ध की तरह निगाह होती है। सवाल वहाँ पे खड़ा, नीयत उनकी अच्छी नहीं है।
तुष्टिकरण की राजनीति आप लोग कर रहे हैं कांग्रेस और आरजेडी।
नहीं, इसमें तुष्टिकरण है ही नहीं। इसमें तुष्टिकरण होता, अगर मुस्लिम समुदाय का तुष्टिकरण होता तो इतने गरीब हम होते, इतने पिछड़े होते एजुकेशन में, आर्थिक लेवल पे, इतने गरीब नहीं होते भाई। अगर तुष्टिकरण हुआ होता तो। तुष्टिकरण नहीं हुआ। और इस देश में तुष्टिकरण सिर्फ दो चार प्रतिशत लोगों का हुआ, दो चार प्रतिशत ने राजकरण किया, दो चार प्रतिशत के लिए लिए हिंदुस्तान बना लगता है, जबकि पिछड़ा, अति पिछड़ा, दलित, इसको क्या मिला? हम लोग भी उसी जुमरे में हैं, उसी सू, सूची में हैं। अभी एस सी एस टी को तो कुछ मिला नहीं है, उसमें बाइफर्केशन की बात की जा रही है, तो जवाब देना पड़ेगा ना,
अगर बिल पास हो जाता तो क्या अच्छा रहेगा देश हित में?
उसको तो देखा जाएगा ना कि भारतीय जनता पार्टी के द्वारा उठाया हुआ कोई भी कदम अच्छा हो जाए इसकी कल्पना करना मुश्किल है।
देश हित में रहेगा कि नहीं?
भारतीय जनता पार्टी के द्वारा किया हुआ कोई भी वादा वफा हो जाएगा, क्योंकि दस साल से तो वादे किए हैं उन्होंने, वो तो वफा हुए नहीं हैं। तो इसलिए भारतीय जनता पार्टी का बिल किस फॉर्म में आता है, कैसे आता है, क्या अमेंडमेंट है, वो सब देखा जाएगा। लेकिन यह ज़मीन, यह प्रॉपर्टी हमारे पुरखों ने उसी तरह से दान दिया है जैसे हर समाज में, सिख समाज में, क्रिश्चियन समाज में, हिंदू समाज में उसके बड़े बुजुर्गों ने दान दिया और दान की प्रॉपर्टी का दानी लिख देता है और लिख करके जो बोर्ड होता है, जैसे न्यास वगैरह है, उसके अंदर पता है कि इस न्यास को क्या काम करना है। तो इन लोगों को कुछ लगता है कि इनके पास बहुत प्रॉपर्टी है, उसे मज़ा ले रहे हैं। अरे कोई मज़ा नहीं ले रहा भाई।
चलिए देखिए, ये हमारे साथ बातचीत कर रहे थे कांग्रेस विधायक दल के नेता शकील अहमद खान। तमाम सवालों को जवाब दिया। तमाम खबरों के साथ बने रहे फर्स्ट वर्ष शैलेंद्र कुमार।
पनोरमा ग्रुप, जो सोचता है वो करता है।
ये लो मुंह मीठा करो। आज मैंने अपना जॉब छोड़ दिया, अब हम पूर्णिया वापस जाएंगे।
जॉब छोड़ दिया है? मतलब ये घर कैसे चलेगा? हम करेंगे क्या? और माँ बाबूजी क्या बोलेंगे?
इसलिए मैं एक और मिठाई का डब्बा लाया। अपने business के लिए लोन अप्रूव हो गया।
अरे लोन अप्रूव हो गया वो तो ठीक है, लेकिन पूर्णिया में हम रहेंगे कहाँ? अपना घर भी तो नहीं है वहाँ।
इसलिए तो एक और मिठाई का डब्बा अलग से लाया हूं। हमने पूर्णिया में घर ले लिया है, पूर्णिया के ई होम्स पैनोरमा में।
पूर्णिया में पैनोरमा ग्रुप लेकर आए हैं ई होम्स पैनोरमा, बड़ा घर, आलीशान जिंदगी और अत्याधुनिक सुविधाओं के संग।
अरे अरे अब क्यों मुंह मीठा करवा रही हो?
क्योंकि हम घर वापसी जो कर रहे हैं।
घर वापसी की खुशी पूर्णिया में ई होम्स पैनोरमा के संग। E Homes Panorama, luxurious lifestyle redefined.